देश के लोग गरीब, मजदूर, पिछड़े किसानों के बारे में क्या चाहते हैं, देश के लोग कैसी तरक्की चाहते हैं, इन्हें आत्ममंथन करना चाहिए बजाय बगैर मतलब के कुछ का कुछ बोलने के।
वरिष्ठ नेता Malook Nagar जी मेरे साथ हैं बातचीत करने के लिए। मलूक जी, जिस तरह से एग्जिट पोल का अनुमान आया, उसके बाद से बाकायदा सोनिया गांधी और खड़गे ने कहा कि जल्दबाजी क्यों, असल नतीजों का इंतजार करना चाहिए।
देखिए, वास्तविकता तक जाके या तो होमवर्क नहीं करते या असली बातों की इन्हें पता नहीं है, गलतफहमी में है। अब तो एक दिन रह रहा, कम से कम अब तो इन्हें स्वीकार कर लेना चाहिए कि देश की जनता का जो तासीर है, ये देश की जनता जो चाहती थी, हमको लगता है कि सरकार तो इनकी बन गई है, और एडमिट करना चाहिए कि फिर भी कल देखते हैं, अभी भी कह रहे हैं हमारी सरकार बनेगी, दो सौ पचानवे हमारे आएंगे। अरे एक दिन रह रहा है, अभी भी झूठ बोलोगे? अब तो कम से कम बाज आओ और असली बातों को पहचानो। देश के लोग क्या चाहते हैं, देश के लोग गरीब, मजदूर, पिछड़े किसानों के बारे में क्या चाहते हैं, देश के लोग कैसी तरक्की चाहते हैं, इन्हें आत्ममंथन करना चाहिए बजाय बगैर मतलब के कुछ का कुछ बोलने के। और अब जो जनादेश एक तो साफ दिख रहा, अब तक पिछले अगर हम बीस सालों में जाएं तो जितने भी एग्जिट पोल आए हैं, थोड़ा बहुत कम या थोड़ा बहुत ज़्यादा होता है, तो जो चार सौ के आसपास है तो थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है चार सौ से, थोड़ा बहुत चार सौ से कम हो सकता है। ये अभी भी अपनी सरकार देख रहे हैं, कैसे <laughs> मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं, कल्पना से बिल्कुल परे की बात है। क्या
राहुल गा-, मलूक जी, राहुल गांधी ने भी कहा है, विश्वास नहीं जताया है और कहा कि ये नतीजे आने दीजिए, तो राहुल भी विश्वास नहीं करके, खड़गे भी नहीं करते और सोनिया गांधी ने खुद।
देखिए, कहीं ना कहीं जो सो कॉल्ड INDIA गठबंधन, इसमें सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस से कंफ्यूजन है। तीन साल अध्यक्ष नहीं बना, कंफ्यूजन। इनका अधीर रंजन वहां नेता बोलता, राष्ट्र की पत्नी बोलता महामहिम राष्ट्रपति को, मोदी जी कितनी बार प्रधानमंत्री बन जाए बोलते हैं कंफ्यूजन। अभी तो दो दिन पहले डिसीजन लिया था खड़गे साहब ने कि कोई प्रेस में जाएगा नहीं प्रवक्ता, कंफ्यूजन। फिर अगले ही दिन पलट दिया कि नहीं अब सब जाएंगे, कंफ्यूजन। अभी भी एक दिन रह रहा है, इन सारे टेलीविजन वालों के सब एग्जिट पोल को जीरो कर रहे हैं, अब भी अपनी, अ, सरकार बना रहे हैं, कंफ्यूजन। जब तक लीडरशिप वास्तविकता तक नहीं जाएगी और देश की नब्ज नहीं पहचानेगी और किसान, गरीब, मजदूरों के लिए क्या चाहिए, जब तक रिजल्ट आ ही नहीं सकता, पार्लियामेंट में इनकी सीटें खाली पड़ी रहती हैं।
अच्छा, दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो, तो बीजेपी में मंथन भी शुरू हो गया है, आगे की रणनीति पर चार जून को क्या होगा वो चर्चा भी हो गई, हो रही है। और उधर आप देखेंगे कि नीतीश कुमार खुद जो है प्रधानमंत्री आवास पर आए और, अ, प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात भी की, आगे की रणनीति पर चर्चा की।
देखिए कितना फर्क है दोनों में। कल रिजल्ट आने हैं, रणनीति तैयार कर दी है कि आगे सरकार कैसी बनेगी, कौन-कौन है, और अपने एलाइज पार्टनर से माननीय प्रधानमंत्री ने मीटिंग करना शुरू कर दिया। ये एकदम कितना एकदम सटीक और कितनी अलग बात है। इन्होंने क्या करा, अपनी मीटिंग रखी, उधर तो पोलिंग हो रही है सत्तावन लोकसभा सीटों पर और इन्होंने मीटिंग रख दी है दिल्ली में।
गिनती के लिए। अरे जहाँ सत्तावन लोकसभाओं में वोटिंग हो रही है, वहाँ के लोग, वहाँ के संगठन के लोग दिल्ली आके बैठ जाएँगे तो वोटिंग कैसे होगी? और अगर वो नहीं आएँगे तो सत्तावन लोकसभा के लोगों के बगैर मीटिंग कैसे होगी? तो वास्तविकता से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, कहीं ना कहीं लीडरशिप में कंफ्यूजन है।
ठीक है, साफ तौर पर आपने देखा, लेकिन 4 जून को जनता के मन में क्या है ये तो ईवीएम के जरिए बाहर आ जाएगा। और ऐसे में आपने देखा कि किस तरह से न केवल आ, सरकार जो कि बीजेपी में है उसने अपने तौर पर बैठकों का दौर शुरू कर दिया है, अलायंस पार्टनर से मुलाकात शुरू कर दी है, तो दूसरी तरफ जो गठबंधन है वो लगातार इस चीज को नकार रहा है और ये दावा कर रहा है कि 4 जून को नतीजे एग्जिट पोल से उलट हो सकते हैं। आलोक दास के साथ राम किंकर सिंह, आज तक।